नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपनी channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं, ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ जो आई है, Himachal Pradesh में बड़ा हादसा जो है हुआ है। 26 कमरे जो है जलकर राख हो गए हैं, तस्वीरें आप देख सकते हैं। तो कहाँ की न्यूज़ है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है, वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक Himachal Pradesh की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है, तीन मकानों में लगी आग, 26 कमरे जलकर राख। तस्वीरें आप देख सकते हैं, Himachal Pradesh के डिस्ट्रिक्ट कुल्लू से न्यूज़ है। देख सकते हैं आग की लपटें बुरी तरह से उठ गई हैं। कुल्लू के आनी उपमंडल के तहत कोहिला पंचायत के जुआरणा गांव में जो है चार भाइयों के दो मंजिला तीन मकानों में अचानक आग लग गई। आग में 26 कमरे जलकर पूरी तरह से राख हो गए। बताया जा रहा है कि आग शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी है। रसोई में रखे गैस सिलेंडर तक जैसे ही आग की लपटें पहुंची तो जोर का धमाका हुआ, जिसके बाद आग तीव्रता से जो है दूसरे पास के मकानों तक जा पहुंची। गांव में अफरा तफरी का माहौल हो गया। आग पर काबू पाने की जो है ग्रामीणों ने पूरी कोशिश की, जबकि आनी से दमकल विभाग को भी बुलाया गया, लेकिन तब तक सब कुछ चल चुका था। कोहिला पंचायत प्रधान अनीता ने बताया कि जुआरणा निवासी राजू राम, अनिल कुमार, चमन, संजू लकड़ी के जो है मकानों में रहते थे, जिसमें 26 कमरे जलकर राख हो गए। प्रभावित परिवारों का कहना है कि आगजनी के समय नलों में भी पानी नहीं था, जिससे काफ़ी सामान बचाया जा सकता था। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं आगजनी की ये घटना Himachal Pradesh के डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में हुई है। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है, वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक Himachal Pradesh की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।